नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel TET pass all पर। हेलो।
हेलो।
हाँ, बताइए।
PK PK sir बोल रहे हैं सर?
हम्म हम्म मैसेज।
जी सर जी सर नमस्कार सर।
हम्म नमस्कार।
अ, सर मैं भदोही ज़िले से बोल रहा हूँ मेरा नाम दीपक कुमार है।
हम्म।
तो सर दो तीन प्रश्न है सर मेरा तो आप उसका हमको आंसर दे दीजिए सर।
हम्म बताइए।
पहला प्रश्न है सर कि हमने एन आई एस से डी.एल.एड किया है सर।
हम्म।
और सर समस्या ये आ रही कि जब हम ग्रेजुएशन कर रहे थे सत्र हमारा है पन सोलह सत्रह अठारह का सर ग्रेजुएशन का सर।
हम्म। हम्म।
तो ये एन आई एस से जो डी एल एड वाले हैं सर सन दो हज़ार सत्रह में आया था सर ये।
हम्म। हम्म।
और वर्तमान समय में हम सर एक जो है अध्यापन का कार्य कर रहे थे।
हम्म।
और सर उसी पीरियड में सर हमने अपना एडमिशन एन I S D से भी करा लिया।
हम्म।
और तब उस वक्त हमारा सर सेकेंड ईयर था इधर हमारा फाइनल हुआ और दो हज़ार उन्नीस में हमारा सर ये एन आई से डी एल एड हुआ सर।
हम्म। हम्म।
तो हम ये पूछना चाहते हैं कि सर क्या हम अपनी डिग्री को सर ये लगा सकते हैं?
NIOS D.EL.ED का फॉर्म भरते वक्त आपने पूरा जानकारी लिया था, ये किसके लिए है, कौन कर सकता है?
सर ये जानकारी तो पूरी नहीं हुई थी लेकिन जहाँ तक सर हमें बता रहे थे कि यह उन्हीं अध्यापकों के लिए है कि जो किसी विद्यालय में पढ़ा रहे हैं जो मतलब शिक्षक की ट्रेनिंग नहीं लिए हुए जो अनट्रेंड हैं।
आप आप जो है खुद ही कह रहे हैं कि अध्यापकों के लिए है और अध्यापक वो होता है जो कहीं पढ़ा रहा होता है।
हम्म। हम्म। Yes sir yes sir.
और आप पढ़ाई कर रहे थे तो आप अध्यापक नहीं स्टूडेंट थे।
नहीं सर हम दोनों कार्य कर रहे हैं सर हम 2013 से पढ़ा रहे हैं जब हम इंटर क्वालिफाई किए थे।
आप पढ़ा रहे थे, लेकिन अगर आप अपने जो उसमें कोर्स कर रहे थे वो डिग्री और ये जब एक साथ कहीं भी लगाएँगे तो आप टीचर तो हुए नहीं।
हम्म। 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 हाँ सर। नहीं सर नहीं।
एक व्यक्ति एक समय में कहाँ-कहाँ हो सकता है?
हम्म।
एक ही जगह हो सकता है ना सिर्फ?
Yes sir yes sir yes.
अगर आप इस वक्त हमसे बात कर रहे हैं तो इस वक्त आप जो है जहाँ पर भी हैं, जहाँ से भी कॉल कर रहे हैं, घर में हो, बाजार में हो, स्कूल में हो, जहाँ भी, तो आप एक ही जगह होंगे ना?
हम्म। हम्म हम्म। हाँ हाँ। यस सर यस सर। हम्म हम्म हम्म।
तो ऐसा तो है नहीं कोई एक व्यक्ति जो है अ, किसी स्कूल कॉलेज में पढ़ाई भी कर रहा हो, उसी वक्त वो बैंक में भी अपना काम कर रहा हो, उसी वक्त वो जो है अ, कहीं पर जो है अ, कोई जॉब भी कर रहा हो, एक व्यक्ति एक समय में कई जगह प्रेजेंट नहीं हो सकता ना।
हम्म हम्म। नहीं सर नहीं सर नहीं सर। हम्म। Yes sir yes sir.
तो इस चीज़ को दिमाग में रख करके हमेशा हर काम कीजिएगा आगे अब।
हम्म हम्म। हाँ यस सर यस।
डिग्री लेना अलग चीज़ है, लोग बहुत सारी चीज़ें तथ्यों को छुपा करके काम कर लेते हैं, लेकिन सावधानी कहाँ बरतनी होती है यहाँ वो चीज़ ध्यान रखना होता है कि हमें दो जगह अपने आप को प्रेजेंट नहीं दिखाना।
हम्म। Yes sir yes sir. हम्म हम्म
अगर आप पढ़ा रहे होते, पढ़ाते हुए ये कोर्स करने के लिए अप्रूवल दिया गया है क्योंकि ये दूरस्थ माध्यम से है।
यस सर। हम्म हम्म। हाँ। Yes sir yes sir.
तो जो भी लोग कहीं भी पढ़ा रहे थे, ये कोर्स उनके लिए था।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
गवर्नमेंट इस कोर्स को इसलिए लेकर आई थी कि जो भी टीचर कहीं पढ़ा रहे हैं प्राइमरी लेवल पर, तो वो ट्रेंड नहीं है।
यस सर। हाँ हाँ। हम्म हम्म। हम्म
RTE_Act कहता है कि ट्रेंड होना अनिवार्य है।
हम्म
तो वो पढ़ाते हुए ट्रेनिंग पूरी कर लें।
यस।
अच्छा, और कुछ?
हम्म।
क्लियर हो गया कि नहीं आपका?
तो सर मतलब इसको हम कहीं लगा नहीं सकते सर।
हर जगह लगा सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा जहाँ इस जो है NIOS D.EL.ED को शो करेंगे, तो फिर आप अपना पढ़ाने का अनुभव दिखा सकते हैं कि हाँ, हम उस जगह पढ़ा रहे थे, ये दिखाएँगे आप।
हाँ हाँ। हाँ। हम्म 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 हम्म
ना कि ये दिखाएँगे कि हम जो है कोई पढ़ाई कर रहे थे। पढ़ाई करने का मत दिखाइएगा, फिर वहाँ बीए वगैरह उस जगह जैसे मान लीजिए आपने कोई फॉर्म आया, आपने भर दिया, इंटर पर था, आपने इंटर दिखा दिया, इंटर पर ये कोर्स भी था, आपने ये कोर्स भी दिखा दिया, आपको जॉब मिल गई।
अच्छा। हम्म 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 यस सर। हम्म यस सर। हाँ। यस सर यस सर।
कल को प्रमोशन के कहीं चांस आए हुँ, या कोई ऐसी बात आई कि आपको वहाँ शो करना है कि हमने जो है ग्रेजुएशन भी कर रखा है।
हाँ सर हाँ। हाँ हाँ सर यस सर।
तो आप चूँकि जॉब पाए हैं इसी के बेस पर।
ये इंटर के बेस पे यस सर।
इंटर के बेस पर और NIOS D.EL.ED के बेस पर।
हम्म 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 हम्म
अब आप दिखा देंगे कि हमने ग्रेजुएशन किया है और ग्रेजुएशन जब दिखाएँगे जैसे ही तो वो शो करेगा कि आपने किस टाइम में किया, बाद में किया या पहले किया वो तब तो चलेगा।
हम्म, हम्म, यस।
लेकिन वो शो कर रहा है क्या?
हाँ हाँ सर लेकिन अपीयरिंग।
कि आप ग्रेजुएशन कर रहे थे और ग्रेजुएशन और पढ़ाना दोनों रेगुलर काम हो गए।
हाँ। Yes sir yes sir.
आपने जो भी ग्रेजुएशन किया वो दूरस्थ से तो नहीं ना किया है, रेगुलर किया है ना?
Yes sir regular की है रेगुलर।
तो रेगुलर आप किसी स्कूल कॉलेज में उपस्थित होकर क्लास भी ले रहे हैं और आप रेगुलर जॉब भी कर रहे हैं, जॉब तो रेगुलर ही होता है।
हम्म। Yes sir yes sir.
ठीक है? टीचिंग आप कहीं कर रहे हैं, तो रेगुलर का ही होता है, तो 2 जगह एक व्यक्ति कैसे हुआ?
Yes sir. हम्म हम्म
तो इसलिए आप अगर कहीं टीचिंग दिखा रहे हैं, NIOS D.EL.ED दिखा रहे हैं, तो आप अपना ग्रेजुएशन वहाँ जीवन में कभी मत दिखाइएगा वो वाला जो उस वक़्त किए हैं, उसके पहले कभी किए हों वो चलेगा, उसके बाद कभी अ, किए होंगे वो सब चलेगा।
हम्म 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 हम्म, अच्छा। हाँ। नहीं सर ऐसा था ये सो सोलह सत्रह अठारह में ये था हमारा और सत्रह से उन्नीस हुआ है सर एक साल का वही डिस मतलब।
आपका कन्फ्यूजन दूर कर दें, आपको जहाँ NIOS D.EL.ED लगाना होगा वहाँ इंटर माँगा जाएगा।
हम्म हम्म। यस सर अच्छा बस वही के लिए सर।
तो चुपचाप वहाँ ग्रेजुएशन मत दिखाइएगा।
यस सर हम्म हम्म।
प्रमोशन वगैरह का चक्कर बाद में आता है, तब तक आप फिर दोबारा ग्रेजुएशन कर लीजिएगा इग्नू, राजेश टंडन वगैरह से।
हाँ हाँ। यस सर। हम्म हम्म।
बस ध्यान रखिएगा कि जहाँ पर NIOS D.EL.ED की बात आएगी तो वहाँ इंटर की बात आएगी।
हाँ। अच्छा यस सर।
ग्रेजुएशन की बात अगर वहाँ की भी जा रही होगी तो चुपचाप आप रहिएगा, कहने मत जाइएगा हमने ग्रेजुएशन भी कर रखा है।
हम्म,
हाँ, आप दोबारा अगर करना चाह रहे हैं, अभी फिर से आप कर लीजिए, कहीं से भी रे रेगुलर कर लीजिए या दूरस्थ से कर लीजिए, तो ये आप दोबारा जो करेंगे अलग टाइम होगा, इसको दिखा सकते हैं।
यस सर यस सर। हाँ हाँ यस सर। हम्म हम्म हम्म। ठीक है सर। तो सर ये बताइए तो क्या हम मतलब KVs के लिए तो आवेदन कर दिए हैं सर मतलब एन आई को दिखाकर।
आप आप किस परिवार से संबंध रखते हैं?
तो
अंबानी, अडानी, किसके परिवार से हैं आप?
नहीं सर, अंबानी और अडानी से तो है नहीं सर हम।
अरे पैसा बहुत है आपके पास।
नहीं सर, हम कहाँ पे हैं पैसे।
अरे आप KVs का फॉर्म भर रहे हैं, आपने सीटेट दिया होगा, सीटेट भरे होंगे, आपके पास पैसा बहुत है।
नहीं सर, सीटेट तो पहली बार में हमारा निकल गया था तो हम्म हम्म।
तो वही तो कह रहे हैं, आपने सीटेट भर दिया, आपके पास पैसा बहुत है, आप KVs भर रहे हैं, आपके पास पैसा बहुत है।
हम्म।
क्यों हम कह रहे हैं?
हम्म, मतलब सर।
क्योंकि ये सब आपके लिए रद्दी है, सिर्फ पैसा खर्च करना फिजूल है।
हम्म।
आपने पूरी जानकारी हासिल किए बिना सीटेट भर दिया।
Yes sir.
वास्तविकता ये है कि NIOS D.EL.ED के लिए सीटेट में अभी तक एनसीटीई ने कौन सा सीटेट फर्स्ट वाला दे सकते हैं, सेकंड वाला दे सकते हैं, दे सकते हैं, ये सब कहीं क्लियर नहीं किया एनसीटीई ने।
हम्म हम्म। यस सर। हम्म। Yes sir, yes sir.
NCTE का जो लेटर हर जगह घूम रहा है वो आप जानते हैं, आप हाई स्कूल करेंगे तो यूपी बोर्ड से जो स्कूल मान्यता लिया होगा वही पढ़ाई करा सकता है, या सीबीएसई से जो मान्यता लिया होगा वो करा सकता है।
हम्म हम्म। Yes sir. Yes sir, yes.
आप जाएंगे बीए एमए करने तो जिस भी कॉलेज से करेंगे वो किसी यूनिवर्सिटी से जुड़ा होगा, बीएचयू से जुड़ा हो, संबद्ध हो, पूर्वांचल यूनिवर्सिटी से हो, काशी विद्यापीठ से हो, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से हो, दिल्ली यूनिवर्सिटी, किसी न किसी से अप्रूवल लिया होगा उसने।
हम्म हम्म। Yes sir. हाँ हम्म हम्म, महात्मा गांधी हम्म। यस सर। हम्म हम्म। हम्म। Yes sir, yes sir.
ऐसे ही जब ये जो NIOS है, पहला तो नाम से ही स्पष्ट है कि ये दूरस्थ माध्यम का है।
हाँ। यस, दूरस्थ माध्यम से है। हम्म
एक व्यक्ति हम फेसबुक पर पढ़ रहे थे, वो लिख रहे थे कि ये दूरस्थ नहीं है, ये जो है रेगुलर कोर्स है, हम लोगों ने इतने दिन क्लास किए हैं, यहाँ यहाँ क्लास, भैया क्लास की हो वो उसका रूल था कि आपको क्लास करना है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। यस सर, वो तो उसका मानक था सर। हाँ।
लेकिन आप जब एडमिशन ले रहे हो तो आप बीएचयू में ले रहे हो कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में ले रहे हो कि लखनऊ यूनिवर्सिटी में ले रहे हो, राज टंडन में ले रहे हो, इग्नू में ले रहे हो, तो हाँ, वो चीज़ आपको पता रहता है पहले से।
हम्म हम्म। हम्म। यस सर, नहीं सर, उस पर तो लिख कर आया है राष्ट्रीय मुक्त शिक्षा विद्यालय, उस पर तो लिख कर आया है। हाँ।
हमें अगर मान लीजिए आज के तारीख में एमए करना है फिर से, तो हम सोचेंगे कि इग्नू से कर लें या फिर राजर्षि टंडन से कर लें, या फिर हम अपने आसपास कोई कॉलेज यूनिवर्सिटी होगा वहाँ से करेंगे।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। Yes sir. हम्म हम्म। Yes sir, yes sir.
तो अगर हम किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी में जाएंगे तो पता करेंगे भैया कौन से ये कॉलेज जो है कौन से यूनिवर्सिटी से जुड़ा हुआ है, पूर्वांचल यूनिवर्सिटी है, कानपुर यूनिवर्सिटी है, ठीक है।
हम्म हम्म। यस सर। हम्म। यस सर। हाँ सर, ये तो पता कर लेंगे सर कि कौन सी यूनिवर्सिटी है। हाँ।
और वहाँ पर रेगुलर का होगा, प्राइवेट का ऑप्शन होगा। तो ये तो पता होगा कि ये दूरस्थ वाले नहीं हैं।
यस सर। हम्म हम्म।
अ, या फिर अगर हम कहीं कुछ काम कर रहे हैं, मेरे पास समय नहीं है, हम दूरस्थ वाला करना चाहते हैं, तो हम फिर इन स्कूल कॉलेजों के चक्कर में ना पड़ करके हम वो जगह खोजेंगे जो इग्नू से करा रहा हो, जो राजेश टंडन से करा रहा हो, क्योंकि हमें पत्राचार दूरस्थ माध्यम से करना है।
हम्म हम्म। हम्म। यस सर, इग्नू वाले। हम्म हम्म हम्म। Yes sir.
तो ऐसे ही जिसने भी NIOS D.EL.ED किया, वो बस अखबार में पढ़ लिया या जो कुछ भी फटाफट भर दिया।
हाँ।
पहले उसने ध्यान नहीं दिया कि NIOS का मतलब क्या है।
हम्म हम्म। Yes sir.
15 लाख लोगों ने किया है, 15 लाख में से 14 लाख, 14 साढ़े 14 लाख ऐसे हैं जो कंफ्यूज हैं।
हाँ सर, बारह लाख पास हुए। हम्म। यस।
सर।
या हो सकता है 15 लाख में कुछ 100 लोग सही हों और बाकी सब अ, कन्फ्यूज़ हों।
सभी कंफ्यूज है। Yes sir.
तो पहला तो NIOS O for open यानी कि दूरस्थ माध्यम वाला, तो ओपन यूनिवर्सिटी है, तो ये रेगुलर के समान है ही नहीं।
Hmm yes sir yes sir yes sir.
तो एक तो ऐसे हो गया डिफरेंस।
हम्म
दूसरा जो इस संस्था को प ये पढ़ाई कराने के लिए मान्यता लेनी थी एनसीटीई से, इन्होंने वो मान्यता ले रखा है।
हम्म हम्म हम्म
एनसीटीई ने इनको मान्यता दे रखा है।
हम्म।
वही लेटर पढ़ाई कराने का लेटर जो मान्यता दिया गया, उस लेटर को लेकर के जगह-जगह लोग कोर्ट में चैलेंज कर रहे हैं, कि हमको भर्ती में शामिल नहीं कर रहे हैं वगैरह-वगैरह।
यस सर वो भी तो सर हम्म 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 लेकिन सर यही तो राजस्थान में हुआ कि निकाल दिया है सुप्रीम कोर्ट ने।
राजस्थान नहीं, उत्तराखंड में हुआ है।
हम्म, अच्छा हाँ सर उत्तराखंड में निकाल दिए।
तो उत्तराखंड में क्या हुआ जब भर्ती निकली, तो एनआईओएस वाले चले गए कोर्ट।
Yes sir.
जब कोर्ट गए, तो जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होता है, हाई कोर्ट होता है, वहाँ के जो जज होते हैं, वो भाँग खा कर के लगता है बैठे रहते हैं।
हम्म यस सर. <laughs>
वास्तविकता बो हम बोल रहे हैं, कहीं भी किसी भी हाई कोर्ट का आप जजमेंट देखिएगा, 80% जजमेंट गलत होते हैं, वो सुप्रीम कोर्ट उसको गलत ठहरा देती है।
Yes sir. हम्म हम्म यस सर.
आप देख लीजिएगा किसी भी राज्य का हाई कोर्ट का जजमेंट, वो जाता है सुप्रीम कोर्ट बदल जाता है।
हाँ हाँ सर। हम्म हम्म बदल जाता है सर पता नहीं क्यों ऐसा निर्णय दे देते हैं।
अभी आप उत्तराखंड का यही देखिए NIOS का ही देख लीजिए उत्तराखंड का, इसके बाद जब आएगा अ अ, वो राजस्थान वाला वो भी देखिएगा बदल जाएगा।
हाँ सर। हम्म हम्म।
तो क्यों होता है ऐसा? ऐसा नहीं है कि अ, वो गलत दे रहे हैं जजमेंट, उनके सामने जो तथ्य आते हैं, तो उनके सामने तथ्य क्या आते हैं?
Yes sir.
राज्य की चीज़ें आती हैं। तो ये तो केंद्र की स संस्थान हर चीज़ तय कर रही है।
Yes sir. हम्म हम्म हम्म।
और वहाँ पर जो राज्य के संस्थानों को बुला करके, अथॉरिटी को बुला करके पूछा जा रहा है, तो वो अपने हिसाब से बताते हैं।
तो सर ये बताइए कि जो हम लोग NIOS से किए थे ये तो सर सेंट्रल गवर्नमेंट ही कराई है हम लोगों को ना सर?
हुँ, हुँ, वही आपको बता रहे हैं। तो हुआ क्या उत्तराखंड में कि भर्ती निकली, उसमें एनआईओएस वाले भी चाह रहे थे हमको भी मौका मिले, तो वो चले गए कोर्ट।
हम्म हम्म। यस सर.
कोर्ट में जो जानकारी दी गई, जितनी बातें रखी गई, उसके आधार पर कोर्ट ने कहा कि भैया इनको भी फॉर्म भरने दो, क्यों नहीं भरने दे रहे हो?
Yes sir. हाँ। हम्म यस सर।
हुँ, तो फॉर्म भरने के लिए एनआईओएस वाले भी अ, जब कोर्ट से ऑर्डर ले आए, तो भर दिए फॉर्म।
हम्म। वही यूपी टेट वाला सर अभी तक
तो गवर्नमेंट का तो कोई नुकसान हो नहीं रहा था। गवर्नमेंट कही ठीक है आप दे दो इनको ऑर्डर भरने का फॉर्म, भर दें ये भी फॉर्म, भर दिए।
नहीं सर। हाँ। यस सर यस सर। हम्म हम्म हम्म।
जितने लोगों ने फॉर्म भरा, तो क्या सरकार का नुकसान हुआ कुछ?
नहीं सर सरकार को मतलब पैसा मिल गया।
पैसा मिल गया। तो अक्सर यही होता है कि जब हाई कोर्ट में मुद्दा होता है तो सिंगल बेंच, डबल बेंच में कहीं न कहीं कैंडिडेट के फ़ेवर में जानबूझकर गवर्नमेंट ही ऑर्डर करवा देती है।
हम्म हम्म हम्म।
आओ बेटा, लो तुम्हारे लिए भी ऑर्डर करवा दी, जाओ खुशी-खुशी तुम खुद से पैसा दो।
यस यस हम्म हम्म हम्म।
और फिर वो सुपीरियर तो है नहीं, उससे ऊपर तो और भी कोर्ट हैं, तो सुप्रीम कोर्ट है।
Yes sir.
सुप्रीम कोर्ट या तो गवर्नमेंट खुद चली जाती है या कोई न कोई कैंडिडेट चला जाता है। जैसे बीएड वाले उत्तराखंड वाले चले गए सुप्रीम कोर्ट।
Yes sir yes sir.
हुँ।
तो गवर्नमेंट जानती है कोई ना कोई तो जाएगा ही और मैटर तब तक हमको लटका के रखना है। तो बस उत्तराखंड में यही हुआ, एनआईओएस को मौका मिला, सबने फॉर्म भरा, गवर्नमेंट को पैसा दिया।
यस सर। हुँ।
इसके बाद बीएड वाले गए सुप्रीम कोर्ट, फिर सुप्रीम कोर्ट से नियमतः एनसीटीई की चीज़ों को ध्यान में रख करके फिर आगे जो है कोर्ट ने ऑर्डर कर दिया कि भैया एनआईओएस वालों को साइड में कर दो और तुम भर्ती करो।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ। यस सर। हुँ, अब बताइए।
एनआईओएस वालों का हम जो है इनको ना अंदर कर रहे हैं ना बाहर कर रहे हैं, इनको लटका के रख रहे हैं तब तक।
हुँ। हुँ।
तो कुल मिला के एनआईओएस वाले वहाँ किस कंडीशन में है, कुछ फ़ायदा हो रहा है?
कोई फ़ायदा नहीं सर।
और जब अंतिम ऑर्डर आएगा, अगर अभी हाल फिलहाल में आएगा तो एनआईओएस के खिलाफ आएगा, और अगर साल दो साल चार साल बाद आएगा तब तक स्थिति परिस्थिति बदल चुकी होगी।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। बदल जाएगी सर।
तो जब बदल जाएगी तो हो सकता है उस समय एनसीटीई ने अप्रूवल दे दिया हो, उसके अनुसार ऑर्डर कर देंगे, तो फिर आगे का गवर्नमेंट को जो कोर्ट कहेगी या गवर्नमेंट जो करना चाहेगी फिर आगे कर लेगी।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
लेकिन फिलहाल की स्थिति परिस्थिति में एनआईओएस को फायदा हुआ?
नहीं सर, कोई फ़ायदा नहीं हुआ सर।
कोई फायदा नहीं। तो चार साल में जब स्थिति परिस्थिति बदल जाएगी तब तो आप खुद ही डायरेक्ट भर लेंगे फॉर्म।
समय और पैसा हुँ। हुँ, हुँ। Yes sir, yes.
तो कुल मिलाकर के एनसीटीई ने NIOS D.EL.ED को अप्रूवल दिया कि ये कोर्स करके कोई भी कैंडिडेट कहीं भी पढ़ा सकता है।
हुँ। हुँ, हुँ। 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 हुँ, हुँ। यस सर, प्राइवेट सेक्टर में।
यानी ये कोर्स प्राइवेट में, गवर्नमेंट में, हर जगह वैलिड रहेगा, मान्य रहेगा।
हाँ, हाँ। यस सर, मान्य रहा।
ठीक।
हुँ। हुँ, हुँ।
अब मान्य तो हो गया, अब हमको एनसीटीई टीटी में बैठने दे तब तो।
हुँ, हुँ। Yes sir.
अब हम फॉर्म भर रहे हैं, फॉर्म में कोई भी जानकारी दे करके हमने फॉर्म भर दिया, पास कर लिए या कोर्स ऑर्डर ले आए, हाँ भैया एनआईओएस वालों को भी भरने दो, हमने फॉर्म भर के जो है TET PASS कर लिया।
हाँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
अब जब भर्ती आएगी कोई, अब अगर हमको वहाँ मौका नहीं दिया जा रहा है तो उस टेट का क्या मतलब है?
यस सर। हाँ, हाँ, हाँ। कोई मतलब नहीं सर, वो तो रद्दी कागज़ हो जाएगा।
ऐसे ही केंद्रीय विद्यालय में आप फॉर्म भर रहे हैं, आप भरिए, एग्जाम दीजिए, क्वालिफाई कीजिए, लेकिन हंड्रेड परसेंट आपको नौकरी नहीं मिलेगी KVs में, नहीं लेगा KVs आपको।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा। हुँ, हुँ।
आप पास कर लेंगे, टॉप कर जाएंगे, तब भी आपको बाहर कर देगा। इंटरव्यू में भी आप खूब बढ़िया कर जाएंगे, लेकिन वो छाट देगा आपको।
बाहर कर देगा। हुँ, बाहर यस सर।
क्यों? क्योंकि जो सीटेट जिसके दम पर आप जा रहे हैं वो देने के लिए एनसीटीई ने लेटर नहीं जारी किया है कि कौन सा आप सीटेट दे सकते हैं।
हुँ। हाँ, हाँ सर। हुँ। हुँ, हुँ।
दूसरा, KVs या कोई भी जिस भर्ती में आप शामिल होना चाहते हैं, उस भर्ती का नोटिफिकेशन पढ़िए, वहां स्पष्ट होना चाहिए कि ये व्यक्ति भी इसमें शामिल हो सकता है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। यस सर, नाइस सर।
तो KVs में है ऐसा?
नहीं, नहीं सर, ऐसा कोई ऑप्शन था नहीं।
नहीं है, क्योंकि अभी ऐसा कहीं है ही नहीं।
हुँ।
अच्छा, अब आते हैं, एक चीज बताइए, अगर कोई लॉ की पढ़ाई करे तो वो क्या बनेगा भविष्य में?
हुँ। हुँ। यस सर। वकील बनेगा सर, उससे आगे वो जज बन सकता है, अधिवक्ता बन सकता हुँ, हुँ।
अगर कोई ओके, अगर कोई एमबीबीएस की पढ़ाई कर ले तो किस फील्ड में जाएगा?
वो डॉक्टर के फील्ड में जाएगा सर।
वो जज या वकील तो नहीं बन सकता ना?
नहीं सर, नहीं बन सकता।
अगर कोई एमबीए वगैरह कर ले मार्केटिंग वाला वो क्या बनेगा?
हुँ, हुँ। वो बिज़नेसमैन बनेगा सर।
बिज़नेस वाले फ़ील्ड में जाएगा, उससे संबंधित जॉब में जाएगा, चाहे प्राइवेट या गवर्नमेंट।
यस सर। हुँ।
वो जज तो नहीं बन जाएगा, वकील तो नहीं बन जाएगा, वो डॉक्टर तो नहीं बन जाएगा।
हुँ, हुँ। नहीं सर, नहीं सर। मतलब हर लोग
यानी कि जो भी कोर्स बने हैं, वो जब बनाए जा रहे थे, उसी वक़्त तय किया गया ये कोर्स किस पर्पज़ से बनाया जा रहा है।
हुँ, हुँ, हुँ। यस सर। तो सर एनआईओएस किसके पर्पज़ से बनाया गया है?
है ना? हाँ, उसी पॉइंट पर आ रहे हैं।
हुँ, यस सर।
तो चाहे लड़के कितना भी चिल्ला लें, कोर्ट चले जाएँ, कुछ भी कर लें, पहले उनको ये जानने का प्रयास करना चाहिए, हमारा जो कोर्स है, जिस भी संस्था ने बनाया तो कुछ सोच करके बनाया होगा।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। यस सर। हुँ, हुँ।
उस चीज़ पर नहीं जाना चाहते हैं, बस ज़बरदस्ती भाई आपको नौकरी मिलेगी बहुत अच्छी बात है, हमारा उसमें कुछ जाएगा क्या?
हुँ। हुँ, हुँ।
नहीं जाएगा।
नहीं सर, नहीं सर।
तो हम आपका क्यों बुरा चाहेंगे कि आपको नौकरी ना मिले, उससे हमें तो कोई नुकसान नहीं हो रहा है और आपको नहीं मिलेगी नौकरी, तो ह- नहीं, तब भी हमें कोई लाभ नहीं होने वाला।
हुँ, हुँ, हुँ। नहीं सर। तब तो नुकसान हमारा होगा। हुँ, हुँ, हुँ।
आपको अगर नौकरी मिल जाए या ना मिले, दोनों ही कंडीशन में आप हमसे बात कर रहे हैं, बताइए मेरा कोई लाभ या नुकसान है?
हुँ। नहीं सर, नहीं सर। आप एक मार्गदर्शक का काम करें।
तो हम लोग हम लोग जब हम लोग जब बात कर रहे हैं तो एक पॉइंट पर बात कर रहे हैं।
हुँ। हुँ।
यहाँ पर ना हम आपके विरोधी हैं, ना आपके समर्थक हैं, एक नॉर्मल बातचीत हो रही है।
हुँ, हुँ। हुँ।
तो जब हम कहीं कोई बात कहते हैं या लिखते हैं इससे संबंधित, तो लोगों को बुरा लग जाता है।
यस सर, यस। हुँ, हुँ।
भाई हम तो फैक्ट लिख रहे हैं जो सच है।
हुँ, हुँ। Yes sir, yes.
अब वो आपके अगेंस्ट है, आप के विपरीत है, तो हम क्या कर सकते हैं?
हुँ, हुँ।
ठीक है? तो हम एनआईएस अ, के बारे में या अन्य कि जिसके भी बारे में लिखते हैं, फैक्ट लिखते हैं।
Yes sir.
तो NIOS D.EL.ED.
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
बनाया जो गया था जिस वक़्त तो उसी वक़्त राष्ट्रीय शिक्षा नीति भी तैयार किया जा रहा था।
हुँ, हुँ। Yes sir.
2019 में मसौदा आ गया था, 20 में लागू हो गया।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
और 17 और 19 सेशन में ये आपका कोर्स कराया गया।
हुँ, हुँ। Yes sir.
तो जब ये कोर्स कराया जा रहा था, तो पहला उद्देश्य ये रखा गया कि RTE Act के तहत कहीं भी कोई भी टीचर है, तो उसको ट्रेंड होना चाहिए प्राइमरी लेवल पर हर हाल में।
हुँ। हुँ।
RTE Act प्राइमरी और जूनियर लेवल पर था।
Yes sir.
अब वो राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत इंटर तक हो चुका है, प्री प्राइमरी से लेकर।
Yes sir. हुँ। Yes sir.
तो पहला तो उद्देश्य ये था कि सारे टीचर को ट्रेंड करना है, प्राइवेट में भी कोई टीचर जो अनट्रेंड ना रहे।
हुँ। हुँ, हुँ। अनट्रेन्ड नहीं रहेगा sir. Yes sir, yes.
भविष्य में कड़ाई करेंगे, जो अनट्रेंड कहीं भी रहेगा उसको रहने नहीं देंगे।
हुँ, हुँ। हुँ।
आप देख रहे हैं हर स्कूल का यूडाइस कोड वगैरह क्या-क्या बना करके उसको ऑनलाइन सब कुछ कर दिया गया है।
Yes sir. हुँ, हुँ।
इसीलिए कि सारे टीचरों को भी मॉनिटर किया जा सके, प्राइवेट वाले ऐरे-गैरे किसी को भी ना रख लें।
Yes sir, yes sir, yes sir. हुँ। Yes sir, yes sir.
On paper उनको ट्रेंड को ही रखना पड़ेगा, भले पढ़वा रहे हों वो धोखे से किसी और से, वो अलग बात हुँ, वो उनका उम उम, पर्सनल मैटर हो गया।
हुँ। ये वो अलग बात है सर वो। हुँ, हुँ।
जिस दिन पकड़े जाएँगे तो वो जानेंगे क्या करना है, कैसे करना है।
हुँ, हुँ। Yes sir.
तो ये बात क्लियर हो गई कि पहला तो जो टीचर ट्रेंड नहीं है, उनके लिए कराया गया।
हुँ।
अब दूसरी बात आती है कि जब कोई कोर्स कर लेगा, तो गवर्नमेंट में उसको कहीं मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा?
Yes sir. हुँ। हुँ, हुँ।
तो पहली बात तो इसकी कोई गारंटी नहीं होती है कि कोई कोर्स करके आप जो है सरकार के दामाद बन गए कि नहीं आपको भर्ती में मौका दे ही वो, पहली बात।
Yes sir. हुँ, हुँ। Yes sir, yes sir.
ये फैक्ट है। दूसरी बात ऐसा नहीं है कि सरकार किसी की दुश्मन है, हुँ, तो वो चीज़ों को करती है जब भी तो इस हिसाब से करती है कि जो है आपका भला जहाँ हो सकता हो, हो जाए।
हुँ, ये तो फैक्ट है सर। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो उन्होंने जब ये कोर्स बनाया तो वो राष्ट्रीय शिक्षा नीति भी तैयार हो रही थी और उनको पता था कि प्री प्राइमरी हमें शुरू करना है भविष्य में।
यस। हाँ सर, जो कि पहले गवर्नमेंट ने प्राइवेट लो लो लोग चालू किए हैं सर।
हाँ, पहले गवर्नमेंट में था ही नहीं ये, अभी नया-नया शुरू हो रहा है।
Yes sir. हुँ।
सभी राज्य कर रहे हैं, हमने उत्तर प्रदेश का ना जाने कितना पेपर कटिंग शेयर किया है।
हुँ, हुँ।
और उत्तराखंड वगैरह अन्य राज्यों में भी हुआ है। अभी अ, राजस्थान वगैरह का भी मेरे पास पेपर कटिंग आया है, वो भी हम शेयर करेंगे ग्रुप में।
हुँ, yes sir, yes sir.
तो सभी राज्य बाल वाटिका अपने यहाँ शुरू कर रहे हैं, केंद्रीय विद्यालय ने तो जो है अभी इस साल से शुरू कर दिया है।
हुँ, हुँ, हुँ।
करीब 49 विद्यालयों में, 50 में करना था, 49 में किए हैं।
हाँ, 49 में चालू की है।
हुँ, तो उनको पता था कि जब हम प्री प्राइमरी शुरू करेंगे भविष्य में, तो यहाँ भी हमें टीचर रखना होगा, क्योंकि हम गवर्नमेंट सेक्टर में लेके आ रहे हैं और गवर्नमेंट सेक्टर में टीचर तो भाई गवर्नमेंट के लिए रखना ही है।
हुँ। Yes sir. हुँ, हुँ।
तो फिर किसको रखेंगे?
हुँ, हुँ, हुँ।
तो पहला उनके सामने था NTT.
Yes sir.
जो कि प्राइमरी के लिए शुरू से बना ही हुआ है ये कोर्स, Pre primary के लिए, Pre primary.
Yes sir, primary के यस सर।
तो एक तो NTT को ले लेंगे।
हुँ, हुँ।
दूसरा एक मुद्दा कुछ राज्यों में था, जैसे यूपी जैसे राज्यों में स- जो है शिक्षा मित्र हैं, ये दूरस्थ हाँ, ये बीटीसी किए हुए हैं दूरस्थ माध्यम से।
हुँ, शिक्षा मित्र, यस सर। Yes sir.
तो जो रेगुलर बीटीसी है और दूरस्थ है, इनमें है तो थोड़ा-सा डिफरेंस लेकिन फिर भी समानता है।
हुँ, हुँ। थोड़ा अंतर है।
तो इनको प्राइमरी में लिया जा रहा है, लेकिन ऐसे भी बहुत सारे टीचर हैं जो कि TET PASS नहीं कर पा रहे हैं और दूरस्थ बीटीसी किए हुए हैं, शिक्षा मित्र हैं।
हुँ, हुँ। Yes sir.
तो दूरस्थ बीटीसी को भी प्री प्राइमरी में लेने का उनका योजना है, उन्होंने प्लान किया है।
हुँ, योजना है। Yes sir.
लेकिन इनकी संख्या मिला दी जाए NTT वालों की दूरस्थ बीटी इतनी नहीं है।
हुँ, हाँ और शिक्षा मित्र भी। हुँ, हुँ।
शिक्षा मित्र वही दूरस्थ बीटीसी, तो इनकी संख्या इतनी नहीं है और ये कुछ ही राज्यों में है, पू- सभी राज्यों में नहीं है।
Yes sir yes sir. Yes sir.
जबकि अ, जो प्री प्राइमरी है पूरे भारत में शुरू किया गया है।
Yes sir.
तो पूरे भारत के लिए इनको कैंडिडेट चाहिए था, तो इन्होंने फ्यूचर के लिए प्लान किया है कि NIOS D.EL.ED को हम जो है प्री प्राइमरी में लेंगे, हमारी जानकारी में यही है और ये आने वाले टाइम में आपको दिखेगा।
हुँ, हुँ। Yes sir.
तो जब तक गवर्नमेंट अपने पत्ते नहीं खोल रही है, ये चीज़ें सार्वजनिक नहीं कर रही है, तब तक तो मेरी बात पर विश्वास बहुत कम लोग को होगा।
मतलब सर हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी, हाँ, यस सर।
क्योंकि हम जो बातें कर रहे हैं, ये अभी लिखित में सामने नहीं आई हैं।
हुँ, हुँ।
लेकिन जब आप RTE_Act पढ़ेंगे, राष्ट्रीय शिक्षा नीति पढ़ेंगे, जो मसौदा आया था वो पढ़ेंगे और जिस तरह से गवर्नमेंट की जो प्लानिंग है वो सब देखेंगे तो सब समझ में आएगा कि
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। Yes sir. हुँ, हुँ। तो यस सर, उसमें एक अनुमान निकलेगा कि आखिर जो ये बाल वाटिका है, उसमें कहीं न कहीं अध्यापक को तो वो भर्ती करेंगे वो।
भाई किसी का मर्डर हो जाता है, चोरी हो जाता है, कुछ भी हो जाता है, हम आप चोर को नहीं जानते हैं कौन है, किसने मर्डर किया हम आप नहीं जानते।
हुँ, हुँ। Yes sir. Yes sir, hmm, yes sir.
लेकिन
हाँ।
चाहे जितना भी शातिर हो व्यक्ति, पुलिस खोज निकालती है कि नहीं?
हुँ, हुँ, हुँ। निकाल लेती है सर।
कैसे निकाल लेती है?
कोई ना कोई
वो उस फ़ील्ड के एक्सपर्ट हैं।
यस सर, हाँ।
वो हम आप जो चीज़ नहीं देख रहे हैं, उनको वो भी दिखाई देता है।
हाँ सर, जबकि आँखें हमारे पास भी हैं और उनके पास भी हैं।
एग्ज़ैक्टली ऐसे ही जो चीज़ें हम कह रहे हैं, वो चीज़ें हर किसी को दिखेंगी लेकिन उसके लिए नॉलेज रखना पड़ेगा डीपली।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। सम यस सर।
शिक्षा विभाग में डूबना पड़ेगा कि क्या-क्या चल रहा है इस विभाग में।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। यस सर।
कोई काम हो रहा है तो क्यों हो रहा है, कोई काम नहीं हो रहा है तो क्यों नहीं हो रहा।
हम्म।
हर चीज़ की नॉलेज, कोई दस्तावेज़ वगैरह आए हैं जैसे रा, राष्ट्रीय शिक्षा नीति, RTE_Act वगैरह, ये सब पूरा डीपली स्टडी करना होगा, अध्ययन करना होगा।
हम्म हम्म हम्म।
जब आप अध्ययन किए रहेंगे तो बहुत सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी, दूसरों को नहीं आ रही होंगी।
Yes sir. Hmm. Yes sir yes sir.
तो उसी आधार पर, उन्हीं सारी चीज़ों पर और कुछ हमें जो जानकारी कहीं से मिलती है उनके आधार पर हम हर चीज़ बताते रहते हैं।
Hmm. Hmm.
तो NIOS D.EL.ED चाहे जितनी कोर्ट कचहरी कर लें, कुछ लोग कमेंट करते हैं कि अरे बिहार में तो जो है ले लिया गया।
Hmm. Hmm. Hmm hmm
भाई अब अगर जो है किसी कंपनी में कोई जॉब निकले और वहाँ पर वो कहे हम एमबीए वाले को लेंगे, ठीक?
हम्म। हम्म। Yes sir yes sir.
अब मान लीजिए कोई दूसरी कंपनी है, हम्म, और वहाँ पर वो अनपढ़ को रख ले जॉब पर, तो क्या आप अ, कहेंगे कि वो अनपढ़ रखा है तो तुम क्यों एमबीए वाले को ले रहे हो, तुम भी लो अनपढ़ को?
हाँ हाँ यस सर। हम्म हम्म।
ऐसा तो नहीं।
नहीं सर ऐसा सवाल तो नहीं सर सर
भाई अलग अलग कंपनी है, उनकी अपनी अपनी मर्जी है, ठीक।
यस सर हाँ हाँ। ये सर ये भी हो सकता है कि सर बिहार हो हाँ हाँ।
हाँ, लेकिन जहाँ पर अनपढ़, लेकिन एक मिनट एक मिनट, लेकिन इसको चैलेंज कोई भी कर सकता है भैया कि इस योग्यता पर कम से कम पढ़े लिखों को मौका दिया जाए, अनपढ़ों को क्यों रख रहे हो?
हम्म। हम्म।
या कोई नियम बना है कि नहीं एमबीए वाला ही रखा जाएगा, तो उस नियम के आधार पर उस अनपढ़ को चैलेंज करके हटाया जा सकता है।
यस सर। हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म। Yes sir.
लेकिन एमबीए वाले को कोई हटा सकता है क्या चैलेंज करके?
नहीं सर।
वो वैसे भी क्वालिफाइड है और अगर रूल है एमबीए का तो उसने ऑलरेडी एमबीए कर रखा है।
यस सर हाँ।
ऐसे ही जो रूल के अकॉर्डिंग कहीं जा रहा है उसको तो लोग आजकल देखिए बीए बीए ये बीएड बीटीसी डीएलएड को भी चैलेंज कर दे रहे हैं लोग।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म यस सर बीटीसी वाले हाँ।
राजस्थान में हुआ है, केंद्र सरकार ने अप्रूवल उसको चैलेंज कर दे रहे हैं।
हाँ हाँ।
जब सोचिए जिसको अप्रूवल मिला हुआ है पूरी तरह से वैलिड, उसको लोग चैलेंज कर दे रहे हैं कोर्ट में।
हम्म।
तो जो बिहार या कहीं भी किसी ने NIOS D.EL.ED को मौका दे दिया है तो वो गलत वो भी नहीं है, क्योंकि छूट देने का प्राविधान बना हुआ है।
हम्म। यस सर। हम्म। Yes sir.
अगर छूट ले करके जो अथॉरिटी है उससे अगर किया गया होगा तब तो वहां पर वो चलेगा काम, क्योंकि अ, उसमें नियम बना है कि पढ़ाना आवश्यक है।
हम्म। हम्म।
अगर आपको टेट वाला मिलता है तो ठीक, नहीं मिलता है तो बिना टेट वाले को रख लीजिए, ट्रेंड होना चाहिए।
हम्म। यस।
ट्रेंड वाला मिलता है तो भी ठीक, नहीं मिलता है तो ग्रेजुएट को रख लीजिए।
यस सर। हम्म।
ग्रेजुएट मिलता है तो ठीक, अगर नहीं मिलता है तो इंटर पास को रख लीजिए।
Yes sir. हम्म।
इंटर पास मिल गया तो भी ठीक, नहीं मिला तो हाई स्कूल रख लीजिए।
Yes.
इस तरह के प्रावधान बनाए गए हैं।
Hmm. Yes sir.
लेकिन फिलहाल अभी कैंडिडेट्स तो हर तरह के हैं।
Hmm hmm.
अगर बिहार में सच में इस तरह का हुआ है तो जो लोग नौकरी पाए हैं उनको कोई भी चैलेंज कर सकता है।
हम्म हम्म।
और वैसे वो उनका व्यक्तिगत मुद्दा, अगर एक राज्य ने ऐसा किया है, कोई जरूरी नहीं कि हम दूसरे राज्य पर दबाव बना दें, क्योंकि नियम अनुसार वो सही नहीं है अभी।
हम्म। Yes sir. Yes sir yes.
तो वो अलग मुद्दा है। तो हर चीज़ को लोग अपने अपने नज़रिए से देखते हैं कि मेरा फ़ायदा कहाँ हो रहा है, मेरा नुकसान कहाँ हो रहा है।
Hmm.
जहाँ फ़ायदे वाली बात होती है वहाँ पर उल्टा सीधा गलत सही उनको सब सही लगता है, और जहाँ नुकसान हो रहा होता है वो उसको जो है फिर गलत बता रहे होते हैं, चाहे कितना भी सही रहे।
Hmm yes sir. हम्म।
तो अब हर इंसान स्वार्थी होता है। तो बिहार में क्या हुआ, उत्तराखंड में क्या हुआ, इन चीज़ों को डीपली आप जब समझेंगे तो आपको भविष्य में अभी कुछ चीज़ें हो सकता है तत्काल रूप से होती दिख रही हों, लेकिन भविष्य में नहीं दिखेगा।
हम्म। Hmm hmm. Yes sir. हुँ, हुँ।
जैसे कि अ, पुरानी पेंशन है, कुछ राज्य घोषणा कर रहे हैं, पेपर में खूब न्यूज़ आ रहा है, बड़ा अच्छा लग रहा है देख कर के कि इन राज्य कर रहे हैं।
हाँ सर। हाँ, हाँ। चुनाव के कारण सर, यस सर।
वास्तविकता क्या है? ये असंभव चीज़ है।
हुँ। हुँ।
पहली बात तो आज अगर किसी को पुरानी पेंशन की हम बात करके घोषणा करके उसको ऑन पेपर कर दें, तो पेंशन कब देना है?
Yes sir.
जब वो रिटायर होगा, 10 साल, 20 साल, 25 साल बाद।
Yes sir.
तो आज तो हम बोल देंगे, तो आज हो रहा है कि नहीं हो रहा वो दिखेगा नहीं, वो तो 20-25 साल बाद पता चलेगा।
हुँ। Yes sir. Yes sir yes sir.
उसका प्रभाव 20-25 साल बाद आएगा और 20-25 साल बाद जो है, जब ये होगा उस वक़्त किसकी सरकार होगी उसके ऊपर बोझ आएगा।
25 साल के बाद में। हुँ। हुँ। यस सर, किस-किस क्या स्थिति है?
वर्तमान में बोलने में क्या जाता है?
हुँ। ये तो बात सही कह रहे हैं सर।
तो राजनीति को देखते हुए कुछ राज्यों की सरकारें बोल दे रही हैं, लेकिन वास्तविकता क्या है?
हुँ, हुँ।
वास्तविकता ये है कि अभी न्यू पेंशन जहाँ-जहाँ चल रहा है, न्यू पेंशन का जो पैसा जा रहा है, उसमें जो नियम कानून है, नियमतः वो पैसा राज्य को नहीं मिल सकता।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। Yes sir.
तो जब वो पैसा मिलेगा ही नहीं और नि राज्य के पास वर्तमान में अब इस तरह के अधिकार रह नहीं गए हैं कि वो ओपीएस अब खुद से लागू कर लें बिना केंद्र की अनुमति के, तो चिल्लाते रहें अखबारों में।
हुँ, हुँ। Yes sir.
हिमाचल में अभी सरकार बनी कांग्रेस की, चुनाव से पहले उन्होंने घोषणा किया कि हम महिलाओं को 1500 रुपया महीना देंगे।
हुँ, हुँ। Yes sir.
अभी कल का अखबार पढ़ लीजिए क्या कह रहे हैं, हमारे पास बजट नहीं है, हमारी सरकार 5 साल के लिए बनी है, हम बाद में इस पर विचार करेंगे।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हाँ, हाँ। बाद में विचार करेंगे। यस।
तो चुनाव के समय तो बोलने में क्या जाता है? और जनता मूर्ख है जनता मूर्ख है भाई।
ये तो बात सही कह रहे हैं सर। हाँ सर। लुभावने वादे कर देते हैं सब लोग।
पहली बात अगर कोई भी 1 रुपया भी आपको देने का कह रहा है फ्री में, चाहे वो सरकार हो, चाहे कोई व्यक्ति हो, तो कहीं न कहीं उसका स्वार्थ होगा।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। Yes sir.
वो आपको फ्री कुछ नहीं देगा।
हुँ, हुँ।
कहीं न कहीं स्वार्थ होगा।
ये तो बात सही कह रहे हैं सर।
भाई आजकल भाई-भाई को नहीं देता है, उनका नहीं बनता है, बाप-बेटे में हो जा रहा है।
हाँ, हाँ।
हुँ, ये तो सरकारें हैं।
हुँ, हुँ। यस।
तो कोई सरकार कह रही है हम बिजली फ्री देंगे, कहाँ से देगी भाई? पैसा कहाँ से लेती है ये? हम ही लोग से तो लेती है।
हुँ, हुँ।
तो इसका मतलब कोई चीज़ फ्री देगी तो कहीं पर तो वो पैसा वसूलेगी।
यस सर। तो तो सर कहीं न कहीं तो बोझ जाएगा ये सर।
अच्छा मान लेते हैं नहीं भी वसूल रही है, जो पैसा आ रहा है, वो पैसा कुछ और में यूज़ होता, कहीं सड़क बनता, कहीं स्कूल बनता, कहीं अस्पताल बनता, कुछ तो होता।
हुँ, हुँ। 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 हुँ, हुँ, हुँ।
लेकिन अब वो काम रोक करके फ्री में बिजली देंगे, फ्री में कुछ और देंगे। तो ये सब चीज़ें आम जनता जो है ध्यान नहीं देती है, ये सब लुभावनी चीज़ें हैं।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो आते हैं मुद्दे पर, NIOS D.EL.ED आप समझ गए होंगे कि अभी आप चाहे जितनी बार सी TET PASS कर लीजिए, TET PASS कर लीजिए, हाई कोर्ट से ऑर्डर ले आइए, कुछ भी कर लीजिए, लेकिन जब मुद्दा सुप्रीम कोर्ट जाएगा, सुप्रीम कोर्ट कहेंगे भैया इनको साइड में कर दो।
हुँ, हुँ। Yes sir. हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
हुआ यही उत्तराखंड में।
हुँ, हुँ। Yes sir.
तो नी कारण क्या है? कारण यही है कि एनसीटीई ने जो अप्रूवल दिया है NIOS D.EL.ED को, वो पढ़ाई कराने का दिया है।
हुँ, हुँ। Yes sir.
और पढ़ाई आपने कर लिया, वो सर्टिफिकेट कोई ये नहीं कह सकता कि फर्जी है, रद्दी है और इनवैलिड है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। Yes.
सर।
जो आज कंडीशन NIOS D.EL.ED के साथ है, यही कंडीशन बहुत सारे कोर्सों के साथ बहुत समय हुआ है।
हुँ।
फिर धीरे-धीरे उनको भी मिली, जैसे इग्नू से बीएड जब लोग शुरू में करना शुरू किए, तो उनको सरकारी नौकरी में नहीं लिया जा रहा था।
Yes sir. हाँ। हुँ, हुँ, हुँ। अच्छा इग्नू से जो बीएड किए थे सर, हाँ, यस सर।
हाँ, तो कोर्स तो पहले शुरू हो जाते हैं, बाद में उनको जगह-जगह पर जैसा मौका होता है उम, सरकारें अप्रूवल देती जाती हैं।
हुँ, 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 हुँ।
आज बीएड प्राइमरी में वैलिड है।
Yes sir.
इसके पहले गवर्नमेंट ने जो है अ, निकाल बाहर कर दिया था तो नहीं थे।
बीएड वालों को बाहर कर दिए थे सर। हाँ सर, यस सर।
तो पढ़ाई करना अलग चीज़ है, कहाँ लिए जाएँगे, नहीं लिए जाएँगे, इसके लिए तरह-तरह के जो है प्रावधान बनाए गए हैं।
हुँ।
जैसे अब उत्तराखंड को छोड़कर चलें राजस्थान वाले में, तो वहाँ उनका कहना है भैया कि ऑलरेडी जब ये बीएसटीसी या डीएलएड इस तरह के कोर्सेज़ हैं, तो बीएड को क्यों आप ला रहे हो?
हुँ, हुँ। हुँ।
हमारा अधिकार मारा जा रहा है।
हुँ। Yes sir yes sir.
पहली बात तो तुम्हारे बाप-दादा ने अधिकार छोड़कर गया था क्या? अधिकार वाली बात आती कहाँ से है?
नहीं। हुँ, हुँ।
किसका अधिकार? और अ, कहीं-कहीं वो हुँ।
ये ये तो नियम तो सर एनसीटीई बनाती है नियम।
भाई अधिकार जैसा शब्द होता ही नहीं है।
हुँ, हुँ।
भले हमारे संविधान में तरह-तरह के अधिकार दिए गए हैं, लेकिन हमारा जो मानना है वास्तविकता में अधिकार जैसा कोई चीज़ होता ही नहीं है।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
ठीक है?
Yes sir.
भले लोग कहें कि ये हमारा अधिकार है, वो हमारा अधिकार है, हमारे संविधान ने हमको दिया है, वो अलग बात है।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
आप उसका फ़ायदा उठाते रहिए, लेते रहिए, लेकिन अधिकार जैसा कुछ होता ही नहीं है।
हुँ, हुँ।
आपको जो मिल गया बिना अधिकार के भी मिल जाएगा।
हुँ, वो सही है। हुँ, हुँ, हुँ।
अ, नहीं आप अधिकार दिया भी गया हो और फिर कोई उतारू हो जाए गवर्नमेंट कि नहीं देंगे हम, तो क्या कर लेंगे आप?
हुँ।
कितना लड़ लेंगे? लड़ते रहिए कोर्ट कचहरी।
हुँ, हुँ। Yes sir.
तो वहाँ पर वो लोग कह रहे हैं कि नहीं डीएलएड का अधिकार है, पहली प्राथमिकता इनको मिलनी चाहिए, बीएड को बाहर कराएँगे, क्यों किया है?
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
ये कोर्स में अ, जो है अ, नौकरी पाने के बाद ट्रेनिंग फिर 6 महीने करना पड़ेगा, वो उनका कोर्स ही पूरा नहीं है, तरह-तरह के उनके अपने तर्क हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो तर्क हो जाता है साइड में, कुल मिलाकर के नियम बनाने का अधिकार किसको है?
Yes sir. हुँ, हुँ।
एनसीटीई को।
एनसीटीई को है, यस सर।
तो एनसीटीई को बुलाया गया है, अभी 10 तारीख को सुनवाई है।
हुँ, यस सर 10 जनवरी को। हुँ, हुँ।
आप अगर पिछले अ, हियरिंग का वीडियो देखेंगे सुप्रीम कोर्ट का, तो भेड़ की तरह बीएड के वकील और बीटीसी डीएलएड वाले वकील सब वहाँ खड़े हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
वीडियो में साफ दिख रहा है।
यस सर।
सब अपना-अपना पक्ष जो है अ, कौवे की तरह काँव-काँव कर रहे हैं।
हुँ, हुँ। रख रहे हैं सर। हुँ, हुँ।
सबका सब सुनने के बाद कोर्ट जज ने एक ही चीज़ कहा कि अथॉरिटी को बुलाओ सीधे।
हुँ, हुँ। एनसीटी हाँ। हाँ, जो नियम बनाती है।
हाँ, तो अथॉरिटी अब फिर वापस कहाँ जिस गज़ट को ज रद्द कराने गए हैं, अब कोर्ट उसी को बुला रही है, बुलाओ उसी से पूछेंगे हम ये वैलिड है कि नहीं?
अब एनसीटी यस सर। हुँ, हुँ, हुँ। <chuckles>
तो जिसने लेटर जारी किया वो क्या वो खुद कहेगा कि नहीं ये गलत हमने किया है?
नहीं। तो वत वही कहना है सर कोई अ, अब जैसे वो लेटर जारी कर दिया वो तो कहेगा नहीं नहीं कि
अगर वो गलत किया भी होगा तो भी गलत नहीं कहेगा और उसने कोई गलत किया नहीं है क्योंकि सारे अधिकार उसको मिले हैं।
हुँ, हुँ।
केंद्र सरकार अपनी राष्ट्रीय शिक्षा नीति लेकर आई, उसके अनुसार उनको जो आगे करना था उन्होंने उस संस्था को कहा भैया तुम इस कोर्स को भी वैलिड कर दो और उन्होंने नियम के तहत वो गज़ट जारी कर दिया, वैलिड हो गया।
हुँ, हुँ। Yes sir.
तो बीएड के पक्ष में केंद्र सरकार है, बीएड के पक्ष में एनसीटीई है, बीएड के पक्ष में सुप्रीम कोर्ट जाते दिख रही है, तो बाहर होना ही नहीं है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
Yes sir.
बहुत सारे बीएड वाले पैसा वसूल रहे हैं, बीएड बाहर हो जाएगा, ये हो जाएगा, आप लोग जो है चंदा दो, वकील बड़ा खड़ा कर सिर्फ़ डरा रहे हैं सिर्फ़ डरा रहे हैं पैसा लूटने के चक्कर में।
हाँ सर, वो मतलब वकील को दिखाने के लिए यस सर।
ऐसे ही एनआईओएस डीएलएड वालों को डराया जा रहा है, हर जगह डराया जा रहा है, डर का ही खेल है।
हुँ, हुँ। हुँ। Yes sir.
NIOS D.El.ED को उत्तराखंड में कह रहे हैं कि बाहर हो गया है, बड़ा वकील करो अ, बीएड वालों से लड़ना होगा, ये करना होगा।
हुँ, हुँ। हाँ, हाँ, पैसा से चंदा वसूलना है।
भाई कितना बड़ा वकील खड़ा कर लो, बड़े से बड़ा वकील खड़ा कर लो, क्या होगा?
हाँ, लेकिन हुँ, हुँ।
एनसीटीई जो कहेगी वही होगा।
हुँ। वही होगा सर।
बस ये होता है कि सुप्रीम कोर्ट में जब फैसला आ जाता है, तो अब किसी और राज्य में विवाद होने के चांसेज़ नहीं होते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ।
अगर विवाद होता है तो सीधे उसी की कॉपी लगा देते हैं।
यस सर, हाँ, जैसे यस सर। सर अब एक सवाल का सर जवाब हमारे और दे दीजिए।
हुँ, हुँ।
सर हमने 2018 में ग्रेजुएशन किया, हमारा कंप्लीट हुआ।
हुँ।
और उसके बाद हमने अ, पीजी भी कर लिया है सर।
हुँ।
तो सर हमें आप ये बताइए कि नई शिक्षा नीति में जो प्रावधान है कि अगर आप ग्रेजुएशन से नहीं अगर आप या पीजी से बीएड करेंगे तो आपका 1 वर्षीय हो जाएगा। तो हालाँकि हुँ, हुँ, हुँ।
राष्ट्रीय शिक्षा नीति कहती है कि बीएड 3 तरह के होंगे, 4 वर्षीय, 2 वर्षीय, 1 वर्षीय।
हुँ, हुँ। 2 वर्षीय और 1 वर्षीय, यस सर।
4 वर्षीय इंटर के बाद होगा।
इंटर के बाद 2 वर्षीय यस।
दो हज़ हुँ, 2023 में अब 4 वर्षीय कोर्स शुरू होने जा रहा है।
हुँ, हुँ। हुँ, तो सर अब ये बताइए कि सर हमारा जो ग्रेजुएशन में प्रतिशत है सर वो 48% है।
हुँ। हुँ।
तो सर बीएड करने के लिए तो 50% अनिवार्यता रहती है सर।
हाँ, बिल्कुल।
तो सर अब हाँ।
29 जुलाई नहीं 26 जुलाई शायद है, जो भी है जुलाई 2011 के पहले जिन लोगों ने भी बीएड किया है और उनका ग्रेजुएशन में परसेंटेज कम है 50 से, तो उनका चलेगा क्योंकि NCTE ने उनको वैलिड कर दिया है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। Yes sir. Yes sir. हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो यानी कि 2011 के पहले की बात कर रहे हैं, तो उससे पहले वाले, बाद वालों को कोई छूट नहीं है।
हुँ, हुँ, हुँ। यस सर। अच्छा।
अगर आपको अब बीएड करना है
यस सर।
तो जब तक ग्रेजुएशन में आपका 50% या ऊपर ना हो जाए, मत कीजिएगा।
हुँ, सर हम अ, पीजी का लगा के करेंगे तो मुझे कोई लाभ नहीं मिलेगा सर। क्योंकि हुँ।
पीजी वाले में जो है तरह-तरह के छूट दिए गए हैं, हुँ?
हुँ, हुँ।
अब आगे पीजी को वो कंसीडर कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, अब आगे भविष्य में क्योंकि आप अभी बीएड करने की बात कर रहे हैं।
हुँ। यस सर, हम मतलब इन द सेंस फ्यूचर में करने की बात कर रहे
अभी आप एडमिशन अभी आप एडमिशन लेंगे, अभी फ़िलहाल 1 साल वाला हो नहीं रहा है तो 2 साल वाला कोर्स करेंगे और 2 साल का कोर्स पूरा होते-होते 3 साल लगता है।
हैं। Yes sir. Yes sir. हुँ, हुँ, हुँ। यस सर, तो ज़ाहिर-सी बात है सर लग जाएगा।
तो आप जो है किसी भर्ती में शामिल होंगे चौथे साल में।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो आप आने वाले 4 साल बाद की बात कर रहे हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो उस वक़्त स्थिति परिस्थिति क्या होगी, पीजी वालों को कंसीडर कर रहे हैं कि नहीं? हालाँकि अभी वर्तमान में तो कंसीडर किया जा रहा है।
Yes sir.
उस समय क्या स्थिति परिस्थिति बनेगी और आपका ऑलरेडी ग्रेजुएशन जो है NIOS D.EL.ED में जो है विवादित है।
हुँ, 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 हुँ। हुँ। Yes sir, yes sir.
उसके साथ यूज़ नहीं कर सकते।
Yes sir, म- हम सर ये हाँ।
तो आपका ध्यान आपका ध्यान यहाँ जाना चाहिए कि राइस लंदन से या इग्नू से आप ग्रेजुएशन पहले कीजिए।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
ठीक है?
Yes
आप जो है ग्रेजुएशन कीजिए और साइड में आप अगर जो है बीएड वगैरह करना चाह रहे हैं तो उस पे क्या हो सकता है, नहीं, नहीं हो पाएगा।
हम्म हम्म
ग्रेजुएशन के बाद ही होगा बीएड।
नहीं हो पाएगा सर, ग्रेजुएशन के बाद ही हो पाएगा ना सर।
हम्म, नहीं तो आप पहले ग्रेजुएशन पर फोकस कीजिए, ठीक है?
Yes sir.
क्योंकि एनआईएस के बेस पर आपको एक नौकरी तो मिल ही जाएगी ना।
Yes sir. हम्म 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 हम्म।
अब आपको प्री प्राइमरी जब मिल जा रहा है, तो देखिए इंसान को पहले क्या चाहिए?
हम्म हम्म।
स्थिर, स्थिरता, सहारा, स्थिरता कि कम से कम कहीं से पैसा आता रहे, गाड़ी चलती रहे।
ये सर सहारा चाहिए, सहारा। हम्म हम्म। Yes yes sir.
तो NIOS D.EL.ED को हर हाल में लेना ही लेना है, वो आपका रास्ता खुला हुआ है।
हम्म हम्म हम्म। Yes sir.
तो आपको वो जॉब तो मिल ही जाएगी, उसमें जो कुछ होगा उस पर नज़र रखिएगा।
Yes sir yes sir.
अगर उसमें कोई दिक्कत आती है, ग्रेजुएशन वगैरह मांगते हैं या कुछ भी, तो उसके लिए फिर ग्रेजुएशन आपका ये वाला तो काम आएगा नहीं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो आपका फोकस कहाँ होना चाहिए?
नहीं सर, नहीं काम
ग्रेजुएशन पर पहले।
Yes sir.
तो आपने एक ग्रेजुएशन किया है, जहाँ NIOS D.EL.ED नहीं लगाना है, वहाँ तो वो काम आ जाएगा।
Yes sir. Yes sir, वहाँ तो काम होगा आ जाएगा, कोई संशय नहीं उसमें।
लेकिन आप कई ट्रैक पर नहीं चल सकते एक साथ।
यस सर, हाँ सर।
अगर आप ग्रेजुएशन कहीं यूज़ करेंगे तो टीचिंग में तो आपके पास कोई ट्रेनिंग है नहीं और किसी और फील्ड में जाएँगे।
नहीं सर, और कोई ट्रेनिंग नहीं है सर। Yes sir.
तो अब या तो फिर दूसरे फील्ड में जाएँगे तो फिर बीएड वगैरह और अन्य चीज़ें छोड़िए, भूलिए, NIOS D.EL.ED भूलिए।
हम्म हम्म हम्म।
और नहीं इसी फील्ड में रहना है तो फिर उस ग्रेजुएशन को भूल करके <coughs> NIOS D.EL.ED पर फोकस कीजिए।
Yes sir. हम्म।
इसमें क्या हो रहा है हम लगातार बता ही रहे हैं जो चीज़ें होनी हैं।
Yes sir. हम्म हम्म।
तो आप जो है दिसंबर का महीना है, खत्म होने जा रहा है और फरवरी के बाद फॉर्म आने लगेंगे।
हम्म हम्म हम्म।
आप सिर्फ ग्रेजुएशन पर फोकस कीजिए, ग्रेजुएशन कर लीजिए और दुरुस्त से कीजिएगा, रेगुलर मत कीजिएगा।
अच्छा सर, ये जो हम्म।
क्यों रेगुलर नहीं करना है? क्योंकि आप अब सोचने लगे हैं पैसा कमाने के बारे में।
Yes sir.
आप ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं कहीं ना कहीं या किए हैं। तो जब इंसान पैसा कमाने लगता है तो फिर वो बिना कमाए नहीं बैठ सकता।
Yes sir yes sir. हम्म हम्म। हम्म हम्म।
कुछ महीने बैठ जाए लेकिन लंबे समय नहीं बैठ सकता, यानी आपको पैसा कमाना ही पड़ेगा, कुछ ना कुछ करना पड़ेगा।
नहीं बैठ सकते। यस सर। यस सर, कुछ ना कुछ करना पड़ेगा।
अब आप रेगुलर एडमिशन लेकर के फिर रेगुलर कहीं कोई काम करेंगे तो फिर मैटर फंसेगा।
हम्म। Yes sir.
तो इसलिए आप अब आगे जो भी डिग्री कीजिए, कोशिश कीजिए दूरस्थ माध्यम से कीजिए, पत्राचार वाला कीजिए, इग्नू से कर लीजिए, राज टंडन से कर लीजिए, और भी बहुत सारे पत्राचार बने हैं, यूपी में नहीं होगा यूपी के बाहर होगा, कहीं से भी कीजिएगा लेकिन पत्राचार से कीजिएगा।
हम्म हम्म हम्म। Yes sir. हम्म यस। Yes sir. हम्म तो सर ये बताइए, तो ये जो चार वर्षीय बीएड है अभी तो सिर्फ रेगुलर के लिए अलाउ हो रहा है सर। इस वर्ष सो अ, राशि टंडन भी सर बीएड करा रही है, इसी वर्ष से सर उसमें उन्होंने भी चालू किया है।
ये इन आप चार वर्ष चार वर्ष अगले वर्ष से शुरू हो रहा है, ठीक है। आप अब उसमें जाना चाहें तो ग्रेजुएशन प्लस बीएड दोनों साथ में वो भी हो जाएगा अगले वर्ष एडमिशन।
हाँ। तो सर ये बताइए कि अगर हम दूर से ये चार वर्षीय कर ले तो क्या सही रहेगा, अब मतलब होगा नहीं सर?
दूरस्थ से चार वर्षीय कहाँ हो रहा है, नहीं हो रहा है, वो रेगुलर रहेगा।
अभी नहीं हो रहा है।
फिर आप उसको रेगुलर अगर करना चाह रहे हैं चार वर्षीय वाला, तो आप रेगुलर एडमिशन ले करके चार वर्षीय फिर पूरा रेगुलर कोर्स करिएगा, फिर जॉब आप प्राइवेट कर सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। लेकिन सर अगर सर मान लीजिए मान लीजिए अगर हमारा सर ये मतलब ये NIOS D.EL.ED वाले में कहीं अगर इन द सेंस फ्यूचर में अगर सर अगर गवर्नमेंट में हो गया तो फिर वो डिग्री हमारी फिर बच जाएगी सर हमारी डिग्री वो।
हाँ, अगर हो गया तो फिर आप 2 जगह फिर फँस जाएँगे। वही तो अभी हमने आपको समझाया कि रेगुलर में फिर आप एनआईओएस के बेस पर प्री प्राइमरी में अगर हो गए, तो नौकरी तो परमानेंट होती है, आपको तो नौकरी हर हाल में करना पड़ेगा, डेली जाना पड़ेगा।
हम्म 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 yes sir. Hmm yes sir yes sir.
और जो आप 4 वर्षीय डीएलएड करेंगे वहाँ भी अटेंडेंस चाहिए 75% तो फिर फँस जाएगा।
Yes sir. हम्म हम्म बच जाएगा मैटर सर।
तो अगर आपको जॉब की तरफ रहना है, पैसा कमाना है, गवर्नमेंट जॉब के लिए भी देखते रहना है, तो कुछ नहीं आप चुपचाप पहले अ, उम, ये ग्रेजुएशन डालिए।
हम्म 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 यूनिवर्सिटी मतलब चाहे जहाँ से सर मतलब दूर शिक्षा।
एनआईओएस अ, चाहे जहाँ से डालिए दूरस्थ वाले से और एनआईओएस वाला देखते रहिए प्री प्राइमरी में जो कुछ होता है, उस पर फ़ोकस कीजिए।
हम्म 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 यस सर।
ठीक है? ये आसान रास्ता है, इसको चुनिए।
हम्म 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 हम्म
फिर जब आपका प्री प्राइमरी में हो जाता है तो अच्छी बात है।
हम्म हम्म हम्म
होता है या नहीं होता है, दोनों ही कंडीशन में ग्रेजुएशन आप साइड में कर लेंगे।
यस सर।
तो हो जाएगा तो भविष्य में प्रमोशन में वो काम आएगा।
हाँ सर वो तो परमिशन में काम आ जाएगा।
जो आपने पहले से कल रखा है कर रखा है, वो वाला तो काम आने वाला नहीं है।
वो तो काम नहीं आएगा सर।
तो ये वाला किए रहेंगे तो प्रमोशन में काम आएगा, कहीं भी आप सीना तान करके लगा सकते हैं कि हाँ, हमने किया है।
हम्म यस सर। हम्म हम्म
कहाँ से किया ये फ़र्क नहीं पड़ता।
यस सर।
आप इग्नू से करके जाएँगे, राइट से करके जाएँगे, प्राइवेट करके जाएँगे, रेगुलर करके जाएँगे, इससे कोई मतलब नहीं आपने किया है कि नहीं किया बस ये देखा जाता है।
हम्म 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 यस सर यस।
अभी नत्तजा भर्ती हुई है, किसी ने बीएचयू से पढ़ाई किया हो, किसी ने दिल्ली यूनिवर्सिटी से किया हो, किसी ने लंदन से किया हो।
हम्म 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 सबकी डिग्री समान थी सर।
सब डिग्री समान। वो सिर्फ़ कहने की बात होती है कि हाँ, हम जो गोल्ड मेडलिस्ट हैं इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के, बीएचयू के।
हम्म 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 हम्म
वो सब उस समय जब पढ़ाई कर रहे होते हैं तब कहने में बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन जब आप मैदान में उतरते हैं ना हुँ।
हाँ सर अच्छा लगता है लेकिन जब कैरियर हाँ करियर में सर आते हैं तो सर सब डिग्री धीरे धीरे रह जाती है।
हाँ, अब अ, खान सर हैं, उनसे ये कोई नहीं पूछता है कि भैया आप कौन से जो है गली वाले किसी स्कूल कॉलेज से पढ़ कर के आए हैं या बाहर से।
हम्म हम्म हाँ हाँ यस सर।
आपको प्राइवेट में अगर है तो फिर वहाँ तो टैलेंट चलेगा।
हम्म हम्म हम्म, हाँ सर टैलेंट चाहिए और अगर हम्म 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 हाँ सर।
हुँ, क न जाने कितने गोल्ड मेडलिस्ट बैठे बैठे होंगे, लेकिन खान सर नोट छाप रहे हैं। फिज़िक्स वाला जो है, वो खुद वो खुद बताते हैं कि हम इंटर कितनी बार फेल हैं, उसके आगे उन्होंने पढ़ाई नहीं किया है।
नोट छाप रहे हैं। हाँ
लेकिन पढ़ा क्या रहे हैं?
बताइए सर।
फिज़िक्स।
फिजिक्स पढ़ा रहे हैं सर।
हायर लेवल को पढ़ा रहे हैं, तैयारी करा रहे हैं।
हाई लेवल हम्म हम्म हम्म
कहानी उनका यूट्यूब वगैरह हर जगह पड़ा हुआ है।
हम्म हम्म हम्म,
पढ़िए सुनिए उन खुद ज़ुबान से बता रहे हैं अपने अ, हमें जहाँ तक याद आ रहा है उन्होंने खुद बताया कि वो इंटर अभी अभी भी नहीं पास हैं, इंटर फेल हैं।
बताइए और फिर अब वही अब अच्छा खासा कोचिंग।
तो क्या फ़र्क क्या फ़र्क पड़ता है? उनके पास तो कोई डिग्री इस तरह का कुछ नहीं है, गोल्ड मेडलिस्ट नहीं है, ना बीएचयू, ना इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, ना दिल्ली यूनिवर्सिटी इस तरह का कहीं से वो पढ़े नहीं हैं।
हम्म हम्म हम्म, कोई डिग्री नहीं।
लेकिन क्या है टैलेंट है।
हम्म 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 हम्म
टैलेंट है उसके दम पर जो है इस वक़्त जो है अ, अरबों में खेल रहे हैं, करोड़ों में।
यस सर। हम्म तो सर ये ये जो पचास प्रतिशत अर्हता वाली है अभी तक मतलब इस इस पर कोई संशोधन नहीं हुआ है कि जैसे हम्म पहले वाले उसके बाद वालों को सर कोई संशोधन नहीं हुआ।
तो 50% के लिए सिर्फ़ 2011 से पहले वालों हुआ नहीं है, ना होगा। पीछे वालों को इसलिए किया गया है क्योंकि पीछे के कुछ मैटर हैं जिन पर कोर्ट ऑर्डर है, जिनको पूरा करना है।
हम्म हम्म यस।
सर।
तो उनको किसी तरीके से अ, जो है पूरा करना मतलब नौकरी देना है, उसके लिए रास्ता बनाया गया है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
आगे वालों के लिए नहीं किया गया क्योंकि आगे वाले में हर जगह एडमिशन 50% पर हुआ है और आगे वालों का इस तरह का कोई मुद्दा भी नहीं फँसा हुआ है।
हुँ, हुँ। Yes sir. हुँ, हुँ। ठीक है सर, धन्यवाद। बहुत दिन से आपसे बात नहीं हो पा रही थी और यही 2-4 प्रश्न थे और उसका सर आपने निवारण नहीं किया।
सबसे मुख्य होता है कॉन्सेप्ट क्लियर होना, हर चीज़ क्लियर कर लेना माइंड में कि क्या है, क्या नहीं है।
हुँ। Yes sir. हुँ, हुँ।
जो है उसको स्वीकार करना होगा, भले हमें अच्छा लग रहा हो, ना लग रहा हो।
हुँ। Yes sir. हुँ, हुँ।
और जो नहीं है, वो भले सुनने में अच्छा लग रहा हो, लेकिन क्या मतलब है जो चीज़ है ही नहीं उस बात को सुन कर के, पढ़ कर के।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। अब वही सर बताए ना कि हम मतलब पढ़ा रहे थे, हम कहे सर नहीं हमको बीएड करना है, तो जो हमारे प्रिंसिपल थे, वो कहें यार बेटा यही कर लो मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट आई है इसको, तुम्हें बीएड के सेंटर से डिग्री दे देगा। तो हम कहे सर अभी तो हमारा ग्रेजुएशन हुआ नहीं है, कहें तो इंटर के बेस पे हो रहा था हो रहा है और ये तो मतलब ओपन यूनिवर्सिटी करा रही है।
हुँ।
तो सर हमारे दिमाग में मतलब कोई बताया नहीं था, हम अपने आप से मतलब लेवल ले लिए थे कि अगर वो एनआईएस है तो दूर शिक्षा होगी, हमारी डिग्री मान्य रहेगी।
हुँ।
लेकिन सर बाद में हमें समझ में आया कि वो शिक्षा की जो मतलब कोई भी शिक्षा की ट्रेनिंग अगर आप लेंगे तो वो रेगुलर ही होता है। तो इसलिए दोनों हमारा रेगुलर पड़ गया, हम उसको नहीं लगा पा रहे हैं। और हमारा दोनों अपीयरिंग हो गया है, मतलब वो 17 से 19 हुआ है और ये 16 से 18 हो गया है सर।
देखिए आप एक रेगुलर और एक दूरस्थ वाला कर सकते हैं।
हुँ, हुँ।
जॉब जॉब में हैं, आप दूरस्थ माध्यम से पढ़ाई कर सकते हैं।
कर सकते हैं सर। हुँ। हुँ।
आप जो है कोई डिग्री ले रहे हैं, उसके साथ में दूरस्थ माध्यम से कोई दूसरा कोर्स कर सकते हैं।
यस सर, यस। हुँ। हुँ, हुँ। Yes sir. हुँ।
ठीक है? लेकिन आपका जो मैटर फँस रहा है वो ये कि 2-2 रेगुलर चीज़ें आ जा रही हैं।
हुँ। हुँ, हुँ। Yes sir.
आपने अगर NIOS D.EL.ED किया तो आपने उसमें दिखाया होगा कि हम फलाँ स्कूल में पढ़ाते हैं।
हुँ। यस सर, हाँ।
आपने दिखाया होगा ऑन पेपर।
हुँ, हुँ। हाँ सर।
वहाँ पर वर्बली कुछ नहीं हुआ है, आपने पेपर दिखाया होगा, उस स्कूल कॉलेज का कोई न कोई कागज़ लगा होगा।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हाँ सर, लगा हुँ।
तो आप वहाँ पर शो कर रहे हैं कि हम यहाँ जॉब कर रहे हैं, ठीक?
हुँ, हुँ। यस।
और उसी वक़्त आप रेगुलर बीए भी कर रहे हैं।
हाँ सर।
तो आप ऐसा कैसे हो सकता है कि कॉलेज में पढ़ भी रहे हैं और स्कूल में पढ़ा भी रहे हैं?
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो यहाँ पर NIOS D.EL.ED का मैटर नहीं है, मैटर है आपके जॉब और बीए का।
हाँ सर। जॉब यस सर। हुँ, हुँ।
ये 2 चीज़ें रेगुलर हो गई साथ में।
हुँ, हुँ।
ठीक है?
Yes sir.
अगर इसमें NIOS D.EL.ED में ये शर्त नहीं होता कि जो है जॉब में होना अनिवार्य है, तब तो कोई दिक्कत नहीं था।
हुँ, हुँ। हाँ, हाँ। तब तो कोई दिक्कत नहीं थी।
हुँ, लेकिन जॉब में अनिवार्य है, उसी के बेस पर आप ये उम, कोर्स किए हैं।
यस सर, ऐसा हुँ, हुँ। हुँ। विद्यालय की यूडाइस के बोर्ड में ही तो सर एडमिशन हुआ है कि ताकि फर्जी एडमिशन ना हो इसमें।
हुँ, तो अब उसमें क्या होगा, आप तो फँसेंगे ही फँसेंगे।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
हुँ, कल को अगर कहीं आपने दोनों साथ लगा दिया तो स्कूल भी फँस जाएगा।
Yes sir.
कि भैया जब ये वहाँ रेगुलर कोर्स कर रहे थे, पढ़ाई, तो आपके यहाँ नौकरी कौन कर रहा था?
हुँ। हुँ, हुँ। यस।
या तो फिर अगर ये नौकरी कर रहे थे, तो स्कूल वाले में चले जाएँगे, फिर आपके यहाँ अटेंडेंस कैसे पूरा हो गया?
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, पढ़ा कौन हुँ, हुँ।
आपको अगर वहाँ से डिग्री मिला है तो अटेंडेंस वो पूरा दिखाए होंगे, भले आप एक भी दिन ना गए हों।
हुँ, हुँ। हाँ, यस सर।
तो फिर या तो वहाँ पर तो उस ऐसे कंडीशन में दोनों को ना पकड़ के किसको-किसको क्या करेंगे? सीधे कैंडिडेट को पकड़ कर के जो कार्रवाई करनी होगी कोर्ट कचहरी होगा वो अलग, उसके बाद सब रद्द करेंगे आपका दोनों, बीए भी रद्द कर देंगे, NID D.EL.ED भी रद्द कर देंगे।
हुँ, हुँ। कैंडिडेट को पकड़ लेंगे, यस सर। हुँ, हुँ। हुँ। Yes sir, yes.
तो ऐसा काम क्यों करना, अपने पैर पे कुल्हाड़ी क्यों मारना, दोनों एक साथ कहीं नहीं हम दिखाएँगे।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
और अपने आस-पास पड़ोस, रिश्तेदार, नातेदार जिनसे आपने अब तक जानकारी दिया, कहा वो अलग बात है, वो भूल जाएँगे धीरे-धीरे।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
लेकिन कभी भी उनसे इस तरह की कोई भी चीज़ ज़िक्र मत कीजिएगा।
Yes sir.
आपको जो फ़ॉर्म भरना है, अपना भरिएगा चुपचाप, जो नौकरी भी लगेगी, कैसे लगी, क्या लगी, कौन से डिग्री से लगी, कहाँ लगाया, क्या दिखाया, कुछ मत चर्चा कीजिएगा।
हुँ, yes sir, yes sir. हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
किसी के पास आपके कोई डॉक्यूमेंट नहीं होने चाहिए, कल को पता चले कि आप नौकरी पा गए NIOS D.EL.ED से और किसी के पास आपके पास अ, वो जो है बीए का डिग्री पा गया आपका।
हुँ, यस सर। हाँ, यस सर, फिर केस कर देगा।
अब वो ल- दुश्मनी है, ले जाकर के झूठे को केस ठोक दिया, तो भी आप फँस जाएँगे।
हुँ, हाँ सर। हुँ, हुँ।
तो अपना डॉक्यूमेंट्स कभी गिल- गलती से भी किसी को मत दीजिए।
Yes sir.
कहीं जाइएगा ज़ेरॉक्स कराने, खड़े होकर के सामने ज़ेरॉक्स कराइएगा और जितने पेज वो निकालेगा सब ले लीजिएगा, कोई खराब हो गया होगा तो वहीं फाड़ कर फेंक दीजिएगा।
हुँ, हुँ, हुँ। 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 Yes sir.
लेकिन उसके बाद रद्दी भी मत छोड़िएगा।
यस सर, मतलब फ्यूचर के लिए कहीं हमारे ऊपर कोई हमले ना करे।
भाई दुश्मन हर जगह होते हैं, जब इंसान सफलता की सीढ़ी चढ़ रहा होता है तो जो पीछे छूटते जाते हैं वो सब दुश्मन बनते जाते हैं।
यस सर। हुँ। हुँ। Yes sir.
भले मुँह पर मीठा-मीठा बोले।
हुँ, हुँ, हुँ।
और जो आगे हैं, जब आप आगे बढ़ रहे होंगे तो उनको भी जलन होती है कि ये हमारे कैटेगरी में आ रहा है, आगे बढ़ रहा है।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। Yes sir.
तो दुश्मन हर कदम पर हैं, भले आप फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, अखबार में यहाँ-वहाँ पढ़ते हों, जाति धर्म को लेकर के, लेकिन वो जाति धर्म पीछे छूट चुका है, असली दुश्मन आजकल यहाँ पर हो गए हैं, जलनखोर।
हुँ, हुँ।
तो हर चीज़ का ध्यान रख कर के हर काम कीजिएगा।
हुँ, चलिए सर आप ये जानकारी हमें दे दिए, बहुत-बहुत धन्यवाद सर आपका, दिल से आभार।
हुँ, हुँ, वेलकम भाई। चलिए ठीक है, रखें फिर?
हुँ। ठीक है सर, धन्यवाद।
हुँ, हुँ, हुँ।